हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar With Ayush। और दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अगले हफ्ते के बाजार के ऊपर, यानी 5 से 9 July का बाजार आपको कैसा रहता हुआ देखने को मिल सकता है, बाजार में कौन-कौन से बड़े बदलाव होने वाले हैं और वो 10 जरूरी बातें जिसके ऊपर आपको पूरा ध्यान रखना है। कैसा रह सकता है अगले हफ्ते बाजार, क्या 16,000 का आंकड़ा बाजार टच कर पाएगा या फिर बाजार के अंदर मुनाफा वसूली आएगी। तो दोस्तों आपको सब कुछ इस वीडियो में बताऊंगा, तो वीडियो आप एंड तक ज़रूर देखिएगा। दोस्तों चैनल से आप नए जुड़े हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक करना प्लीज़ मत भूलना। तो देखिए दोस्तों, बाजार डेफिनेटली आपको एक कंसोलिडेशन वाली रेंज में चल रहा है, रेंज बाउंड होकर रह चुका है। मार्केट आपको देखने को लगातार मिल रहा है। बाजार 16,000 के आंकड़े के आसपास आता है, लेकिन देखिए उसको टच नहीं कर पाता है। हमको पिछले हफ्ते भी यही देखने को मिला, बाजार के अंदर काफ़ी कभी आपको देखिए बाजार ऊपर जाता हुआ देखने को मिल रहा है या फिर कभी यहाँ पे नीचे, बाजार एक जगह सेटल नहीं हो पा रहा है और एक रेंज में आपको सिर्फ बनता हुआ देखने को मिल रहा है। तो चलिए दोस्तों सबसे ध्यान देते हैं वो 10 जरूरी बातें, फिर देख बात करेंगे वो बाजार का 16,000 का क्या मैजिकल आंकड़ा बाजार टच कर पाएगा। तो देखते हैं 10 ज़रूरी बातें कौन-कौन सी है। तो देखिए दोस्तों, DALAL Street वीक अहेड 10 के factors that will keep traders busy next week. तो दोस्तों यहाँ पे 10 जरूरी बातें जिसके ऊपर बाजार आपको ध्यान देता हुआ देखने को मिलने वाला है। तो देखिए जो सबसे ज़रूरी बात है, देखिए बाजार पे इन्वेस्टर्स की नज़र रहने वाली है, बिकॉज आपको अब अर्निंग सीजन आता हुआ देखने को मिलेगा। बाजार में सबसे बड़ी बात, अब आपको क्यू वन के नतीजे आते हुए देखने को मिलेंगे। आपको पिछले कुछ हफ्तों में पहले क्यू फोर के नतीजे आते हुए देखने को मिल रहे थे एंड अब आपको यहाँ पे बाजार क्यू वन की अर्निंग्स के टुवर्ड्स आपको शिफ्ट होता हुआ नजर आएगा। ये एक बहुत बड़ा कारण रह सकता है जिसके ऊपर देखिए बाजार में जो कंसोलिडेशन की रेंज है उसका ब्रेकआउट देखने को मिल सकता है। और अगर बाजार को देखिए 16,000 का लेवल टच करना है तो डेफिनेटली दोस्तों वो क्यू वन के आंकड़े ही यहाँ पे आएंगे जो बाजार को मदद करेंगे। उसके ऊपर और हम बात करेंगे। सबसे पहले दोस्तों ज़रूरी आपको देखना है यहाँ पे कि बाजार के लिए क्या-क्या इंपॉर्टेंट है। तो बाजार के लिए इंपॉर्टेंट दोस्तों क्या-क्या है उसमें आपको बताता हूँ। देखिए सबसे बड़ी बात है कोविड और वैक्सीनेशन। बाजार कोविड से डेफिनेटली देखिए आपको सेकेंड वेव से लड़ता हुआ देखने को मिला, बाजार उसको लड़के पार भी कर गया। बट एक और नई बात जो निकल के आ रही है वो है दोस्तों delta plus variant. Delta plus variant दोस्तों एक नया यहाँ पे कोविड का वेरिएंट आता हुआ देखने को मिल रहा है और ये दोस्तों वेरिएंट ऑफ कंसर्न इसमें दोस्तों आपको देखने को मिल रहा है, बिकॉज ये जो कंट्री के लिए वो डेफिनेटली दोस्तों एक चिंता की बात है। क्योंकि पहले देखिए हम सेकेंड वेव जो आपको तेज़ी से हिट करती हुई नजर आई थी, अब थर्ड वेव के लिए दोस्तों डेल्टा वेरिएंट जो निकल के आया है, यहाँ पे कहा जा रहा है कि ये डेल्टा वेरिएंट ही दोस्तों थर्ड वेव को लेके आएगा, क्योंकि बाजार इसके ऊपर भी दोस्तों आपको रिएक्ट करता हुआ नजर आने वाला है। क्योंकि पिछले आपको देखने को मिलेगा कंट्री में करीबन यहाँ पे 3 करोड़ के आसपास कंफर्म कोविड नाइन्टीन केस यहाँ पे रिपोर्ट हुए, जिसमें से करीबन 4,01,050 के आसपास डेथ होती हुई देखने को मिली है। और आपको देखने को मिलेगा यहाँ पे करीबन दो करोड़ नाइन्टी सिक्स लाख के आसपास देखिए लोग रिकवर भी हुए हैं। लेकिन अभी भी आपको हमारे इंडिया के अंदर करीबन four lakh ninety five thousand five hundred thirty three Covid के एक्टिव केसेस देखने को मिलते हैं।
तो बाजार में कोविड प्लस वैक्सीनेशन ये बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। बाजार लगातार देखिए आपको वैक्सीनेशन के ऊपर बढ़ता हुआ देखने को मिला है और यही देखिए बाजार सबसे इंपॉर्टेंट बात है, तेज़ी से वैक्सीनेशन बढ़ेगा तो मार्केट में भी दोस्तों यहाँ पे एक मजबूती बनती हुई देखने को मिलेगी। करीबन 34 करोड़ इंडियंस को यहाँ पे अभी तक कोविड की वैक्सीन आपको लगती हुई देखने को मिल चुकी है according to union health ministries. अब बात करते हैं दोस्तों दूसरी बात पे जो है आईपीओ और उसकी लिस्टिंग। देखिए बाजार के अंदर अब आईपीओ का माहौल चालू हो चुका है, आपको लगातार आईपीओ आते हुए नजर आ रहे हैं, उनकी लिस्टिंग होती हुई नजर आ रही है। और इस हफ्ते आपको फिर दो नए यहाँ पे आईपीओ लॉन्च होते हुए नजर आएंगे। पहला है क्लीन साइंसेस एंड दूसरा है दोस्तों जीआर इंफ्रास्ट्रक्चर। देखिए यहाँ पे ये दो कंपनी आपको अपना आईपीओ लॉन्च करती हुई नजर आ रही है, clean science and GR infra projects. इन दोनों कंपनीज को दोस्तों यहाँ पे आपको अपना प्रोजेक्ट ये अपने आईपीओज देखिए लिस्ट करते हुए नजर आने वाली है। आईपीओ का आपको यहाँ पे देखिए ओपन होता हुआ नजर आने वाला है July सेवन से, ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट है। क्लीन साइंस का देखिए आईपीओ बैंड जो रखा गया है वो 880 से 900 रुपये प्रति शेयर और कंपनी करीबन 1546 करोड़ यहाँ पे रेस करना चाह रही है। अगर जी आर इंफ्रा प्रोजेक्ट्स की बात करें तो वो करीबन 963 करोड़ का इशू है, जिसमें आपको कंपनी करीबन 828 से 837 रुपीज़ यहाँ पे उन्होंने प्राइस बैंड रखा है, जो करीबन 8 July को आपको बंद होता हुआ नजर आएगा। तो बाजार के लिए काफ़ी नए दो यहाँ पे प्लेयर्स आने वाले हैं, बट लिस्टेड यहाँ पे इंडिया पेस्टिसाइड्स आपको देखिए बाजार के अंदर कल से लिस्ट होता हुआ नजर आने वाला है। कल बाजार के अंदर आपको यहाँ पे इंडिया पेस्टिसाइड्स की लिस्टिंग देखने को मिलेगी और कल से देखिए आपको N S E B S E दोनों पे ट्रेड करता हुआ देखने को मिलेगा। जिन लोगों को यहाँ पे जीएमपी जाना है तो करीबन 60 से इकसठ रुपये इसका जीएमपी चलता हुआ देखने को मिल रहा है। अब दोस्तों बात करते हैं जो सबसे इंपॉर्टेंट रहने वाला है अगले हफ्ते के बाजार के लिए, वो है दोस्तों अर्निंग्स। बाजार अब आपको फिर से नई अर्निंग्स के ऊपर रिएक्ट करता हुआ नजर आएगा। याद रखिएगा बाजार के लिए अर्निंग्स से बड़ा कोई इवेंट नहीं होता है, अर्निंग से बड़ा कोई इवेंट नहीं होता है। अगर यू आप देखें, क्योंकि बाजार सबसे ज़्यादा जिस पे रिएक्ट करता है या फिर जो स्ट्रेंथ देता है वो दोस्तों अर्निंग्स होती है, because earnings कैसा करेगी उसके ऊपर बाजार टोटली डिपेंडेंट है। और इन्वेस्टर्स अब अपनी नज़र रखेंगे दोस्तों यहाँ पे जून क्वार्टर की अर्निंग्स पे, जो आपको नेक्स्ट वीक से आती हुई देखने को मिलेगी। बड़ी बड़ी कंपनीज देखिए यहाँ पे आपको अपने नंबर्स पेश करने वाली है। सबसे बड़ी टीसीएस, टीसीएस के आंकड़े आने वाले हैं, फिर D Mart, Avenue Super Marts, Delta Corp, Alliance Integrated Metallics, Asian Hotel, Simplex Project, Quality, Shyam Metallics, Integrated Capital Service, Madhucon Projects and PTC Industries. ये कुछ बड़ी कंपनीज है दोस्तों जो आपको अगले हफ्ते बाजार के अंदर अपने रिजल्ट्स पेश करती हुई नजर आएगी। इसमें सबसे ज़्यादा बड़ी जो कंपनी है वो है टीसीएस और Avenue Supermarts. Avenue Supermarts पे आप देखा जाता है कि कंपनी थोड़ा सा लेट नंबर पेश करती है, लेकिन इस बार क्यू वन के नंबर्स काफ़ी जल्दी पेश कर रही है। डेफिनेटली ये भी एक बढ़िया बात है। बट अगर क्यू वन के नंबर बेहतरीन निकल के आते हैं, जो आपको 8 तारीख से दोस्तों चालू होता हुआ देखने को मिलेगा, टीसीएस के आंकड़े याद रखिएगा एट ऑफ July को यहाँ पे आते हुए देखने को मिल जाएंगे आपको। एट ऑफ July को देखना पड़ेगा कि कैसे नंबर्स निकल के आते हैं। और अगर दोस्तों नंबर्स बढ़िया आते हैं तो मान के चलिए कि बाजार एक तेज़ी के मूड में आपको आता हुआ देखने को मिलने वाला है। और टी सी एस डेफिनेटली देखिए यहाँ पे बाजार को ऊपर लेके जा सकता है।
तो दोस्तों ये आपको ज़रूरी याद रखना है क्योंकि नंबर्स आने वाले हैं। अब बात करते हैं दोस्तों एफ I I के ऊपर। सबसे इंपॉर्टेंट दोस्तों जो हमको देखने को मिल रहा है, लगातार फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स यहाँ पे नेट सेलर्स देखने को मिल रहे हैं। वो देखिए यहाँ पे सेलिंग क्यों कर रहे हैं, इसका एक बहुत बड़ा रीज़न है। देखिए बाजार आपको देखने को मिल रहा है कंसोलिडेशन की रेंज में तो है ही, लेकिन जब से वो डेल्टा प्लस वेरिएंट की देखिए खबरें निकल के आ रही है, तब से एफ I I थोड़े से दोस्तों आपको चौकन्ने होते हुए नजर आ रहे हैं। बिकॉज लास्ट टाइम जब हमको देखने को मिला था, जब सेकंड वेव हिट करी थी तो मार्केट में आपको एक करेक्शन देखने को मिल गया था और इसी के कारण अब एफ I I अपना प्रॉफिट निकाल रहे हैं। अगर आप देखेंगे अप्रैल मई जून एफ I I करीबन यहाँ पे अपने शेयर्स बेचते हुए पाए गए जो करीबन बारह हज़ार करोड़ के थे। आपको छः हज़ार पंद्रह करोड़ के शेयर्स उन्होंने दोस्तों यहाँ पे मई में बेचे और पच्चीस करोड़ के आसपास यहाँ पे जून में उन्होंने यहाँ पे बेच दिए। एफ I I ने पिछले हफ्ते आप अगर आप देखेंगे तो करीबन पाँच हज़ार चार सौ सोलह करोड़ के शेयर्स बेचे, पर डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स दोस्तों यहाँ पे खरीदारी करते हुए नजर आ रहे हैं। उन्होंने करीबन यहाँ पे छः हज़ार चार सौ अट्ठारह करोड़ की बाइंग करी है, जो बहुत ही बढ़िया आंकड़ा है। आपको हमेशा देखने को मिलता है एफ I I's और डी I I's में वाइस वर्सा देखने को मिलता है। जब एफ I I's खरीदारी करते हैं तो डी I I's बेचते हुए नजर आते हैं, लेकिन जैसे ये डी I I's खरीदते हैं तो एफ I I's पे भी दोस्तों यहाँ पे सेलिंग का यहाँ पे आपको देखिए देखने को मिलता है और वही अभी हमको देखने को मिल रहा है। एफ I I's बेच रहे हैं तो डी I S खरीद रहे हैं, डी I S बेचेंगे तो एफ I S यहाँ पे आपको खरीदारी करते हुए नजर आने वाले हैं। तो बाजार के लिए इंपॉर्टेंट यही है कि एफ I S की नेट सेलिंग रुके और एफ I S अब आपको नेट बायर्स बनते हुए नजर आए। और मुझे लगता है कि देखिए बाजार की अर्निंग्स के ऊपर वो डेफिनेटली यहाँ पे बाइंग करते हुए नजर आ सकते हैं, बिकॉज इंपॉर्टेंट नंबर्स तो आने वाले ही हैं। लेकिन जो अगले हफ्ते आपको यहाँ पे देखने को मिलने वाला है जिसके ऊपर आपको और नज़र रखनी है वो दोस्तों गोल्ड और क्रूड ऑयल। क्रूड ऑयल आपको देखने को मिल रहा है, ये फोकस में रहने वाला है क्योंकि O P E C plus resume talks होने वाली है दोस्तों, यहाँ पे उसकी बातें फिर से चालू होने वाली है मंडे को, क्योंकि एक डील यहाँ पे फेल हो गई थी ऑयल आउटपुट पॉलिसी पे और second day running on Friday because the United Arab Emirates blocked some aspects of pact. तो यहाँ पे एक अभी डील होने वाली थी जिस जो डील फेल हो गई, जिसके कारण दोस्तों यहाँ पे आपको क्रूड ऑयल के ऊपर नज़र रखनी है। और ये यूएई के कारण दोस्तों यहाँ पे एक ब्लॉक हुई थी, बट उन्होंने यहाँ पे दोस्तों डील को अभी यहाँ पे ब्लॉक करके रखा है, अभी डील उन्होंने नहीं करी है। Stand off could delay plans to pump more oil through the end of the year to cool oil prices. देखिए लगातार आपको देखने को मिल रहा है जो ऑयल है, क्रूड ऑयल है, उसके लगातार प्राइसेस में एक हाइक बहुत तेज़ी से देखने को मिल रहा है। और डील इसलिए होना चाह रही थी ताकि क्रूड ऑयल की प्राइसेस दोस्तों अब थोड़ी सी कम हुई, क्योंकि अभी आपको देखने को मिल रहा है ये करीबन दो साल की हाइस पे आपको चलते हुए देखने को मिल रहे हैं। तो क्रूड ऑयल के प्राइसेस अगर कम होगी तो देखिए बाजार को एक सस्टेनेबल स्ट्रेंथ मिलती है, बट क्रूड प्राइसेस बढ़ती है तो डेफिनेटली थोड़ा सा दिक्कत रहती है। अब अगर हम देखें दोस्तों तो यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट रहने वाला है कि अगर आपको यहाँ पे क्रूड ऑयल जो 20 DMA के सपोर्ट है 72 और 50 DMA का सपोर्ट है 69, उसके ऊपर अगर यहाँ पे टिकता है तो ठीक है, बट एक रेजिस्टेंस है 76.70 और 77.8 डॉलर, अगर ये टूट निकल जाएगा तो अस्सी रुपये के टुवर्ड्स आपको क्रूड ऑयल जाता हुआ देखने को मिल सकता है।
दोस्तों, अब बाजार के लिए दोस्तों सबसे बड़ी चिंता है वो है रुपी और डॉलर। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए, डॉलर बढ़ता है तो मार्केट में गिरावट बनती है, रुपी बढ़ता है तो बाजार में तेज़ी बनती है। ये कॉमन सेंस है क्योंकि बाजार आपको रुपए पे ज़्यादा रिएक्ट करता हुआ नजर आता है। लगातार लास्ट दो वीक से आपको देखने को मिल रहेगा Indian rupee remain under pressure. देखिए, बाजार प्रेशर में क्यों रहता है? बिकॉज इंडियन रुपी यहाँ पे आपको प्रेशर में रहता हुआ नजर आ रहा है। अगर बाजार इंडियन रुपी नीचे जाता है, देखिए अगर इंडियन रुपी यानी भारत का रुपये जो नीचे जाएगा यानी आपको कम रहता हुआ नजर आएगा तो बाजार प्रेशर में बनते हैं। लेकिन अगर डॉलर से ऊपर निकल जाता है यानी डॉलर आपको कम बढ़ता हुआ देखने को मिलता है, रुपी में देखिए ठीक ठाक यहाँ पे आपको देखने को मिलता है तो बाजार तेज़ी करता है। ये हमको पहले भी देखने को मिला है और अभी भी देखने को मिल रहा है क्योंकि अभी रुपी आपको थोड़ा सा प्रेशर के अंदर आता हुआ देखने को मिल रहा है। और टच किया है दोस्तों इन्होंने दो मंथ का लो अगेंस्ट यूएस डॉलर, दो मंथ के सबसे निचले स्तर पे आपको यहाँ पे रुपी देखने को मिल रहा है। छप्पन पैसे आपको देखिए फ्राइडे को बंद होता हुआ नजर आया नीचे 74.74 पे, और यहाँ पे जून की 25 की जो क्लोजिंग है वो है 74.18। तो बाजार के लिए बहुत ज़रूरी है कि रुपी सस्टेनेबल रहे। हम अगर यहाँ पे देखेंगे तो रुपी के अंदर भी देखिए आपको काफ़ी वीक ट्रेंड देखने को मिल रहा है, क्योंकि जो OPEC की यहाँ पे अभी देखिए जो क्रूड ऑयल की बात कर रहा था मैं, वो डिले हुई, उसके कारण देखिए यहाँ पे आपको इनकी भी रुपए के अंदर भी देखिए गिरावट देखने को मिल गई। तो बाजार के ऊपर दोस्तों नज़र रखिएगा रुपी और डॉलर के ऊपर। अगर डॉलर यहाँ पे आपको और ज़्यादा ऊपर निकलता हुआ नजर आएगा तो बाजार के अंदर वीक ट्रेंड देखने को मिल सकता है। अब बात करते हैं दोस्तों यहाँ पे कंपोजिट और सर्विस पीएमआई के आंकड़ों के ऊपर। देखिए बाजार अब रिएक्ट करता हुआ नजर आएगा पीएमआई के आंकड़ों पे, क्योंकि ये एक इंपॉर्टेंट इवेंट होता है। देखिए यहाँ पे जो पीएमआई के आंकड़े होते हैं उस पर बाजार को पता चलता है कि बाजार किस तरफ आपको जाता हुआ देखने को मिल रहा है। Indian services purchasing manager index दोस्तों यहाँ पे आपको 46.4 पे देखने को मिला था, जो आपको अप्रैल से डाउन होता हुआ नजर आया था। और अगर यहाँ पे अगर हम देखते हैं एक्सपांशन देखने को मिलता है तो आप समझ के चलिए कि बाजार के अंदर यहाँ पे थोड़ी बहुत तेज़ी बन सकती है। Seasonally adjusted Nikkei India composite output index which calculates growth after considering manufacturing and services. देखिए जीडीपी को शो करता है साफ साफ, अगर आपको मैं सिंपल आप भाषा में बताऊं तो जीडीपी देखिए अगर बढ़ती है तो आपको बाजार बढ़ता हुआ नजर आता है, जीडीपी गिरती है तो बाजार के अंदर प्रेशर बनता हुआ देखने को मिलता है। अप्रैल में आपको जीडीपी करीबन 55 पॉइंट्स के आसपास देखने को मिल रही थी, जो यहाँ पे मई में गिर के 48 ही रह गई। तो आप समझ के चल सकते हैं कि बाजार क्यों आपको गिरता हुआ नजर आया था। बाजार में देखिए क्यों आपको यहाँ पे स्लो डाउन देखने को मिला था, बिकॉज यहाँ पे प्राइवेट सेक्टर जो आउटपुट ग्रोथ होता है वो यहाँ पे थोड़ा सा कम देखने को मिल रहा था। अब बात करते हैं दोस्तों फाइनली मार्केट के ऊपर, मार्केट कैसा रह सकता है। देखिए Nifty ने एक हैमर पैटर्न फॉर्म कर लिया है डेली चार्ट के ऊपर, जो 2 जुलाई के हम यहाँ पे अगर देखें तो बाजार में देखने को मिल रहा है कि थोड़ा सा बियरिश कैंडल भी फॉर्म हो रही है धीरे धीरे। बियरिश कैंडल कैसे फॉर्म हो रही है? बाजार देखिए एक रेंज बाउंड है, अगर रेंज बाउंड रहता है इसका मतलब थोड़ा सा बाजार एक पोजीशन में आ चुका है जहां पे रेजिस्टेंस बहुत तेज़ी से यहाँ पे अफेक्ट करता हुआ नजर आ रहा है। बाजार अगर पंद्रह छः सौ अस्सी रुपये के ऊपर सस्टेन रहता है तो आप मान के चलिए कि बाजार के अंदर तेज़ी के चांसेस है। लेकिन अगर बाजार पंद्रह हज़ार छः सौ अस्सी के नीचे क्लोजिंग दे देता है तो मान के चलिए कि बाजार में गिरावट संभव है, गिरावट आ सकती है। नेक्स्ट सेशन में हमको देखने को मिलेगा क्या बुल्स यहाँ पे पंद्रह हज़ार सात सौ पचपन का लेवल ब्रेक कर पाते हैं कि नहीं, और फिर आपको पंद्रह हज़ार आठ सौ चालीस रुपये का लेवल तोड़ना बहुत ज़रूरी है। बाज़ार के देखिए तेज़ी के लिए सबसे इंपॉर्टेंट है कि रिलायंस का चलना। रिलायंस अगर चलेगा दोस्तों तो आप मान के चलिए कि बाज़ार में एक तेज़ी बन सकती है। और जिस तरह से देखिए फ्राइडे को यहाँ पे आपको एस जी एक्स शो करता हुआ नजर आया कि बाज़ार कल एक गैप अप दे सकता है, अगर हम सुबह सुबह शुरुआत में ठीक ठाक एस डी एक्स शो कर लेता है तो। अभी बाज़ार आपको देखने को मिलेगा कि बढ़िया तेज़ी कर रहे थे, लेकिन बाज़ार में जब से पंद्रह हज़ार नौ सौ रुपये के लेवल के आसपास आया तब से बाज़ार में देखिए इतनी तेज़ी बन नहीं पा रही है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। एफ एन ओ की क्लू की बात करें तो देखिए यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा पंद्रह हज़ार पाँच सौ, पंद्रह हज़ार की स्ट्राइक पे आपको देखने को मिल रहा है पुट ऑप्शन काफ़ी ज़्यादा, और कॉल ऑप्शन का अगर हम देखें तो यहाँ पे सोलह हज़ार और सोलह हज़ार पाँच सौ के स्ट्राइक पे काफ़ी ज़्यादा कॉल राइटिंग हमको देखने को मिल रही है। सोलह हज़ार सौ, सोलह हज़ार दो सौ पे भी काफ़ी कॉल राइटिंग है और पंद्रह हज़ार, पंद्रह हज़ार पाँच सौ पे भी काफ़ी पुट राइटिंग हमको देखने को मिल रही है। Nifty के लिए पंद्रह हज़ार सात सौ एक ऐसा जोन है जहाँ पे बाज़ार ऊपर के टूवर्ड्स आपको जाता हुआ देखने को मिलेगा, लेकिन अगर बाज़ार पंद्रह हज़ार सात सौ के नीचे जिस दिन भी क्लोजिंग दे देता है तो पंद्रह हज़ार छः सौ से पंद्रह हज़ार पाँच सौ की रेंज में बाज़ार आपको जाता हुआ देखने को मिल सकता है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि पंद्रह हज़ार पाँच सौ, पंद्रह हज़ार छः सौ के लेवल के आसपास ना जाए बाज़ार, पंद्रह हज़ार सात सौ के ऊपर कायम रहे तो पंद्रह हज़ार आठ सौ पचास से पंद्रह हज़ार नौ सौ की जोन पे आपको देखने को मिल सकता है। कॉर्पोरेट एक्शन की बात करें तो देखिए यहाँ पे आपको देखने को मिलने वाला है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक इंटरेस्ट पेमेंट करने वाली है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। डिविडेंड के सारी दोस्तों यहाँ पे आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाती है। लेकिन अब सबसे बड़ी बात करें तो देखिए ग्लोबल क्यूज़ का रहने वाला है। यूनाइटेड स्टेट्स आप रखिएगा नज़र, क्योंकि वो भी दोस्तों अपने पीएमआई के फाइनल आंकड़े निकालने वाले हैं और वो बहुत ज़रूरी होने वाला है ट्यूसडे के लिए। मंडे को आपको देखने को मिलेगा कि चाइना में भी दोस्तों पीएमआई के आंकड़े आएंगे, इंडिया में भी पीएमआई के आंकड़े आएंगे। तो आप मान के चलिए कि बाज़ार कल आपको पीएमआई के आंकड़ों के ऊपर रिएक्ट करता हुआ नज़र आ सकता है। बाज़ार के लिए दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट जो दिन रहने वाला है वो होने वाला है दोस्तों यहाँ पे वेडनेसडे का, क्योंकि यहाँ पे फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स यहाँ पे जून के आंकड़े रिजल्ट पेश करेंगे। फिर आपको देखने को मिलेगा कि बाज़ार के लिए यहाँ पे थर्सडे को initial jobless claims United States के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। जॉबलेस क्लेम्स अगर दोस्तों कम आएंगे तो आप समझ के चलिए कि यूएसए का मार्केट बढ़ेगा, और यूएसए का मार्केट बढ़ता है तो आपको पता है कि भारतीय बाजार पर उसका काफ़ी इफेक्ट पड़ता हुआ देखने को मिलता है। फ्राइडे को देखने को मिलेगा आपको कि यहाँ पे चाइना के अंदर इवेंट्स है, इंडिया के अंदर एक इवेंट है कि फॉरेन एक्सर्ज फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स के दोस्तों जो दो July की मीटिंग थी उसके यहाँ पे आंकड़े आते हुए नजर आ जाएंगे। तो समझ के चलिए कि बाजार इस हफ्ते बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है। बाजार मुझे लगता है कि पंद्रह हज़ार छः सौ की रेंज जो है उस पर ट्रेड नहीं करेगा और सोलह हज़ार के आंकड़े इस बार देखिए आपको, आपको इस हफ्ते बाजार के अंदर देखने को मुझे लगता है कि मिल सकते हैं। तो बाजार में बिल्कुल भी शॉर्ट नहीं रहना है, बाजार के अंदर बिल्कुल आपको अपना सर ऊपर करके चलना है। बाजार सोलह हज़ार के टूवर्ड्स आपको जाता हुआ देखने को मिलने वाला है इस हफ्ते, याद रखिएगा, क्योंकि बाजार के लिए इवेंट जो है वो मुझे लगता है बहुत पॉजिटिव है। और हम देखेंगे मई से जो जून में हम काफ़ी बढ़िया आए वो साफ साफ दोस्तों एक आपको बाजार के अंदर initial recovery plus sixteen thousand का लेवल बाजार में शो होता हुआ देखने को मिलेगा। तो रिकॉर्ड हाई के लिए तैयार हो जाइए, बाजार के अंदर एक बड़ी तेजी होने वाली है। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही था, होप आपको अच्छा लगा। अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक कर देना, चैनल से नए जुड़े चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you friends for watching this video.